Hello friends, welcome to Star Educational YouTube channel. स्वागत है दोस्तों आप सभी का एक बार फिर से स्टार एजुकेशनल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस वीडियो सेशन में बात करेंगे अपन CRPF Head Constable के प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर के बारे में और अपने आने वाले एग्जाम के लिए एक्सेप्टेड क्वेश्चनों की यहाँ पे प्रश्न श्रृंखला है उनकी यहाँ पे बात करेंगे। एग्जाम तक आपकी इसी तरह की श्रृंखलाएं हैं जो कि सीरीज यहाँ पे आपके लिए मैं लेके आता रहूँगा और आपको इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है ताकि आपके दोस्त यहाँ पे जान सके किस तरह के प्रश्न हैं जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं अपने आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है और वो भी प्रिपरेशन का मौका पा सके। पहला प्रश्न है आज का अपना, राष्ट्रपति लोकसभा में कितने सदस्य मनोनीत कर सकता है? लोकसभा की बात की गई है, राष्ट्रपति के द्वारा लोकसभा में कितने सदस्य हैं जो कि मनोनीत किए जाते हैं, ठीक है। तो यह यहाँ पे आपको बताना है और इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पे सी, ठीक है। तो यहाँ पे सी यानी कि दो सदस्य हैं जो कि लोकसभा के अंदर वह मनोनीत कर सकते हैं, जो कि कौन होंगे, जो कि होंगे एंग्लो इंडियन है, जो कि यहाँ पे आपको ध्यान रखना है, उनको यहाँ पे मनोनीत कर सकते हैं। और बारह सदस्य हैं जो कि वह राज्यसभा के अंदर मनोनीत कर सकते हैं। तो बारह सदस्य राज्यसभा में, लोकसभा में दो सदस्य मनोनीत कर सकते हैं। बारह सदस्य जो होते हैं राज्यसभा में, उसमें एंग्लो इंडियन कोई ज़रूर नहीं है, उसमें जो समाज सेवा है, खेल है, विशेष श्रेणी है, कोई भी उससे रिलेटेड व्यक्ति को, प्रश्न को यहाँ पे मनोनीत कर सकते हैं। तो दोनों का ध्यान रखना है, राज्यसभा में बारह और लोकसभा में दो। नेक्स्ट है, सर्वग्राही रक्त समूह कौन सा है? सर्वग्राही रक्त समूह, ग्राही का मतलब होना है लेने वाला, वह रक्त समूह जो सबसे रक्त ले सकता है, चाहे वह किसी भी ब्लड ग्रुप का हो, वो ए हो सकता है, वो बी हो सकता है, ओ हो सकता है, ए बी हो सकता है। इनमें से कौन सी ऐसी कैटेगरी का व्यक्ति है जो कि इन सभी से ब्लड ले सकता है? तो वह कौन सा है? वो है A B group. A B group है जो सभी से ब्लड ले सकता है। नेक्स्ट प्रश्न है अपना, असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू हुआ था? असहयोग आंदोलन की बात की गई यहाँ पे, यह किस वर्ष शुरू किया गया था? तो यह कब शुरू किया गया था? यह शुरू किया गया था उन्नीस सौ बीस में। कब किया गया था? उन्नीस सौ बीस, यानी कि बी यहाँ पे अपना सही आंसर हो जाएगा, जब असहयोग आंदोलन शुरू किया गया। नेक्स्ट है, पेनल्टी स्ट्रोक किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो यह जो शब्द है कौन से खेल के लिए यहाँ पे प्रयुक्त किया जाता है? पेनल्टी स्ट्रोक शब्द है कौन से खेल का प्रयुक्त शब्द किया जाता है, आपको यहाँ पे बताना है। चार ऑप्शन है आपके सामने, क्रिकेट है, बास्केटबॉल है, फुटबॉल है, हॉकी है। इनमें से क्या है जो कि यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा डी, यानी कि हॉकी शब्द में पेनल्टी स्ट्रोक शब्द का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो डी यहाँ पे सही आंसर है। नेक्स्ट है, भारतीय संसद का निम्न सदन कौन सा है? तो निम्न सदन के बारे में बात की गई है, भारतीय सदन का संसद का निम्न सदन कौन सा कहलाता है? दो तरह की यहाँ पे जो सदन है उनको कहा जाता है, एक को निम्न सदन कहा जाता है, एक को उच्च सदन कहा जाता है। कौन सा उच्च सदन है, कौन सा निम्न सदन है, दोनों ही आपको पता होना चाहिए। राज्यसभा है जो कि उच्च सदन है, लोकसभा है जो कि निम्न सदन है। तो यहाँ पे अपना सही आंसर है जो कि बी हो जाएगा, तो लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है। नेक्स्ट है, सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? तो सिख धर्म के बारे में पूछे गए हैं, इसकी स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो इसकी स्थापना की गई थी किसके द्वारा? तो यहाँ पे गुरु नानक देव है जिनके द्वारा यहाँ पे स्थापना की गई थी, ठीक है। तो बी सही आंसर हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में जनगणना कितने वर्षों बाद होती है? जनगणना कितने प्रति कितने वर्षों बाद यहाँ पे आयोजित करवाई जाती है? तो यहाँ पे अपना जो सही आंसर है वो हो जाएगा डी, यानी कि प्रति दस वर्ष बाद यहाँ पे जो जनगणना है वो आयोजित करवाई जाती है। तो डी सही आंसर हो जाएगा। पहली है जो कि करवाई गई थी अठारह सौ बहत्तर में। कब कराई गई थी? अठारह सौ बहत्तर में पहली जनगणना थी। उसके बाद अठारह सौ इक्यासी से लगातार दस वर्षों बाद जनगणना करवाई जाती है। तो नियमित रूप से अठारह सौ इक्यासी से शुरू हुई, लेकिन पहली जनगणना अठारह सौ बहत्तर थी। नेक्स्ट है, मेघदूत किसकी रचना है? मेघदूत के बारे में पूछा गया, यह किसके द्वारा लिखी गई पुस्तक है, आपको बताना है। तो मेघदूत के बारे में आपको यहाँ पे बताना है और इसका जो दोस्तों सही आंसर है वो हो जाएगा यहाँ पे कालिदास। कौन है? कालिदास के द्वारा यहाँ पे मेघदूत की रचना की गई है। तो सी अपना यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत की स्वतंत्रता के समय ब्रिटेन का प्रधानमंत्री कौन था? जब भारत स्वतंत्र हुआ उस समय ब्रिटेन का पीएम कौन था, आपको ये यहाँ पे दोस्तों बताना है, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बार प्रश्न है ये पूछा जाता है ये, क्योंकि लॉर्ड माउंटबेटन है ये तो आपको पता होगा, उस समय भारत के वायसराय थे, इनके बारे में पूछ चुके, कई बार पूछ चुके हैं, लेकिन यह प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, पूछ सकते हैं। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा क्लेमेंट एटली। कौन है? एटली था जो कि यहाँ पे ब्रिटेन का प्रधानमंत्री था। आप पढ़ आप पढ़ते होंगे तो आपके सामने आता होगा एटली की घोषणा, ठीक है। तो एटली के द्वारा घोषणा की गई थी भारत की स्वतंत्रता की। नेक्स्ट प्रश्न है, नेक्स्ट है, एक्जिमा रोग शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? एक्जिमा रोग यह शरीर के कौन से अंग को प्रभावित करता है, आपको बताना है। एक्जिमा रोग के बारे में आपसे पूछा गया है और यह शरीर के कौन से अंग को प्रभावित करता है, तो यह त्वचा को प्रभावित करता है। तो यहाँ पे स्किन यानी कि बी अपना सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है जो कि है, स्काउट एंड गाइड संस्था की स्थापना किसने की थी? स्काउट्स एंड गाइड संस्था की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो स्काउट गाइड की यहाँ पे संस्थापना की, इसकी संस्था की स्थापना किसने की थी? तो यह की थी रॉबर्ट बाडेन पॉवेल के द्वारा। किसके द्वारा? रॉबर्ट बाडेन पॉवेल के द्वारा यहाँ पे स्काउट एंड गाइड संस्था की स्थापना की गई थी। नेक्स्ट है, संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है?
संसार का यहाँ पे सबसे बड़ा महासागर आपसे पूछा गया कौन सा है जो कि सबसे बड़ा महासागर है, तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो हो जाएगा डी, यानी कि प्रशांत महासागर, जिसे इंग्लिश में पैसिफिक महासागर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? तो यहाँ पे पैसिफिक महासागर है जो कि इसे ही कहा जाता है, आपको कंफ्यूज नहीं होना है। तो संसार का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? प्रशांत महासागर हो जाएगा। नेक्स्ट है पेनल्टी किक किस खेल में प्रयुक्त किया जाता है? पेनल्टी स्ट्रोक हॉकी था और पेनल्टी किक है जो कि किस में होता है? यह फुटबॉल में प्रयुक्त किया जाता है। किस में किया जाता है? तो यह हो जाएगा फुटबॉल में। तो पेनल्टी किक यहाँ पे फुटबॉल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है रणजी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? रणजी ट्रॉफी का संबंध आपसे पूछा गया है किस खेल से है, तो इसका संबंध है क्रिकेट से। किससे है? क्रिकेट से, यानी कि ए यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा। रणजी ट्रॉफी पूछा जाए, ईरानी ट्रॉफी पूछा जाए या फिर देवधर ट्रॉफी, ठीक है, देवधर ट्रॉफी और एक और ट्रॉफी है जो कि है विजय हजारे ट्रॉफी, ठीक है। तो यह ट्रॉफी है जो कि यहाँ पे आपको ध्यान रखना है किस खेल से है, तो यह है क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफियाँ हैं। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है ज्ञानपीठ पुरस्कार किस क्षेत्र में से संबंधित है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार है कौन से क्षेत्र के अंतर्गत प्रदान किया जाता है? तो ज्ञानपीठ पुरस्कार प्रदान किया जाता है साहित्य के क्षेत्र में, यहाँ पे लिटरेचर यानी कि सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट है भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है? तो भारत का सर्वोच्च खेल पुरस्कार आपको बताना है, चार ऑप्शन है आपके सामने और इसका जो दोस्तों सही आंसर है वो हो जाएगा बी, यानी कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार है जो कि भारत का सर्वोच्च खेल रत्न पुरस्कार है। तो खेल पुरस्कार के अंतर्गत आपसे पूछा जाए कौन सा सर्वोच्च पुरस्कार है तो हो जाएगा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार। नेक्स्ट है अर्जुन पुरस्कार किस वर्ष शुरू हुए? अर्जुन पुरस्कार यह किससे संबंधित है? तो यह भी खेल से संबंधित है। किससे संबंधित है? तो यह भी खेल से संबंधित है और इस पुरस्कार की शुरुआत कब की गई आपको बताना है। और इसकी शुरुआत कब की गई थी? तो यह की गई थी 1961 यानी कि 1961 में अर्जुन पुरस्कार की शुरुआत की गई थी और यह खेलों से संबंधित है। नेक्स्ट है भारत की मानक समय रेखा कौन सी है? तो आपको पता होगा भारत का मानक समय है जो कि यहाँ पे जीरो डिग्री जो ये याम्योत्तर रेखा है, देशांतर रेखा है, उससे अपन पूर्व में है तो अपनी पूर्व देशांतर होगा, तो पूर्वी देशांतर सब में दे रखा है। इलाहाबाद के नैनीताल स्थान से गुजरती है, सब में दे रखा है। तो इसमें <clears throat> अब ज्ञात करना है कौन सी वो रेखा है, तो इसमें सही आंसर हो जाएगा ए, यानी कि साढ़े बयासी degree, eighty two point five degree Saint अपनी जो पूर्वी देशांतर रेखा है जो कि इलाहाबाद के नैनीताल से गुजरती है वो अपना मानक समय रेखा दर्शाती है। तो ए अपना सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मैग्सेसे पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय कौन है? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार की बात की गई, यह पुरस्कार पाने वाले भारतीय पहले भारतीय पूछा गया है।
तो यहाँ पे सही आंसर हो जाएगा विनोबा भावे। कौन हो जाएगा? विनोबा भावे। और 2019 का किसे दिया गया था? तो रवीश कुमार को 2019 का पुरस्कार दिया गया था। यहाँ पे अपना सही आंसर है विनोबा भावे, यानी डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मोनालिसा किसकी विश्वविख्यात पेंटिंग है? मोनालिसा एक विश्वविख्यात पेंटिंग है, यह किसके द्वारा बनाई गई थी आपको बताना है। तो चार ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ए, यानी कि लियोनार्डो डा विंची है, जिनके द्वारा यह पेंटिंग बनाई गई थी। तो मोनालिसा किसकी पेंटिंग है? लियोनार्डो डा विंची, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है सवांग किस राज्य की लोक नृत्य कला है? तो सवांग के बारे में पूछा गया है यह किस राज्य की प्रसिद्ध लोक नृत्य शैली है? तो यह हो जाएगी हरियाणा की। कहाँ की है? हरियाणा, यानी कि सी यहाँ पे अपना सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है भारत में कितने उच्च न्यायालय हैं? तो उच्च न्यायालय के बारे में बात की गई है, हाई कोर्ट कितने हैं भारत में? तो यहाँ पे जो सही आंसर है वो हो जाएगा बी, यानी कि 25 हैं, जो कि भारत में उच्च न्यायालय कितने हैं? 25। पहले कितने हुआ करते थे? 24 हुआ करते थे। उसके बाद एक 25वां कौन बना? तो 25वां आपसे पूछा जाए तो आंध्र प्रदेश का जो हाई कोर्ट बना है उच्च न्यायालय, जो कि अपना 25वां उच्च न्यायालय है, ठीक है। तो यहाँ पे अपना 25 सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है कोई धन, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका फैसला कौन करता है? विधेयक आते हैं तो एक साधारण विधेयक होता है, एक धन विधेयक होता है। तो विधेयक आने से पहले उसको कौन फैसला करते हैं कि यह विधेयक धन विधेयक है कि नहीं है? तो इसका जो फैसला है वो करता है लोकसभा अध्यक्ष। कौन करता है? लोकसभा स्पीकर होता है, वो यहाँ पे निर्णय करता है कि यह धन विधेयक है या नहीं है। तो यहाँ पे बी अपना सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है अंतिम मुगल सम्राट कौन था? अंतिम मुगल सम्राट के बारे में आपसे पूछा गया कौन है जो कि अंतिम मुगल सम्राट थे? तो यहाँ पे हो जाएगा बहादुर शाह जफर द्वितीय। कौन हो जाएगा? बहादुर शाह जफर ही किसे कहा जाता है, क्योंकि ये द्वितीय था, इससे पहले एक और बहादुर शाह था, इसलिए इसे बहादुर शाह जफर द्वितीय के नाम से जाना जाता है। औरंगजेब के बाद यहाँ पे मुगल सम्राट का पतन होना शुरू हो गया था, उसके बाद कोई भी बड़ा यहाँ पे शासक नहीं बन पाया था। लेकिन सबसे जो अंतिम शासक था वो था बहादुर शाह जफर द्वितीय। इसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद इसको जेल में डाल दिया गया था और मुगल शासन का अंत कर दिया गया था, इसे रंगून भेज दिया गया था। औरंगजेब की मृत्यु है जो कि हुई थी 1707, ये भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा है? तो तंबाकू पर पूरी तरह प्रतिबंध लगाने वाला विश्व का पहला देश कौन सा हो जाएगा? भूटान। तो भूटान है, इसने पूरी तरह प्रतिबंध लगा रखा है तंबाकू पर। नेक्स्ट है गोदान किसकी रचना है? तो गोदान के बारे में पूछा गया यह किसकी प्रसिद्ध रचना है? तो यह हो जाएगी मुंशी प्रेमचंद की। किसकी है? मुंशी प्रेमचंद की प्रसिद्ध रचना है गोदान। तो डी अपना सही आंसर है। नेक्स्ट है स्वाइन फ्लू बीमारी किस विषाणु से फैलती है? तो स्वाइन फ्लू एक वायरस द्वारा फैलने वाली बीमारी है, तो यह कौन से वायरस द्वारा फैलती है आपको यहाँ पर बताना है। और इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ए, यानी कि एच वन एन वन है जिसके द्वारा स्वाइन फ्लू फैलता है, तो ए सही आंसर है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय मतदाता दिवस है यह मनाया जाता है 25 जनवरी को। कब मनाया जाता है? 25 जनवरी को है, जो कि राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट है, भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? भारत सरकार का संवैधानिक मुखिया कौन होता है? तो संवैधानिक मुखिया होता है प्रेसिडेंट, यानी कि राष्ट्रपति हैं जो कि संवैधानिक मुखिया होता है। नेक्स्ट है, किस संविधान संशोधन द्वारा मौलिक कर्तव्यों को संविधान में जोड़ा गया था? मूल कर्तव्यों के बारे में बात की गई है, यह कौन से संविधान संशोधन द्वारा अपने संविधान में जोड़े गए थे? तो यह जोड़े गए थे अपने कौन से संविधान संशोधन द्वारा? यहाँ पे बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस सौ कौन सा था, उन्नीस सौ यहाँ पे शायद कौन सा था, सिक्सटी, सॉरी यहाँ पे जो है वो मेरे को पक्का जो याद नहीं है, तो इसको बारे में आपको यहाँ पे पता करना है। उसके बाद चौवालीसवें संविधान संशोधन आया था और पहले आया था यहाँ पे उन्नीस सौ छिहत्तर था शायद, बिल्कुल उन्नीस सौ छिहत्तर था, उसमें यह संशोधन किया गया था इंदिरा गांधी के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है। तो फ्रेंड्स यह था आज का अपना महत्वपूर्ण सेशन जिसमें आपने काफ़ी सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों की बात की। वीडियो अच्छा लगे लाइक जरूर करें, फ्रेंड्स के साथ शेयर करें, चैनल पर पहली बार सब्सक्राइब करें दोस्तों। धन्यवाद, जय हिंद।